उदारण 4 किसी वित्रण के वर्गांग 104, 114, 124, 134, 144, 154 तथा 164 है वर्ग का आकार तथा वर्ग की सीमा ग्याद कीजिए हल वर्ग का आकार दो समीप वर्गांगों का अंतर होता है इसलिए वर्ग का आकार बराबर 114, रिन 104, बराबर 10 है हमें आकार 10 के वर्ग चाहिए जिनके क्रमानुसार वर्ग के मध्यबिंदू 104, 114, 124, 144, 154 तथा 164 है इसलिए प्रथम वर्ग की निन्न सीमा बराबर कोस्ठक, 104, रिन 10 बटा 2 कोस्ठक बंद बराबर 99 इसी तरह प्रथम वर्ग की उच्च सीमा बराबर कोस्ठक, 104, धन 10 बटा 2 कोस्ठक बंद बराबर 109, इसी प्रकार अन्न वर्ग की वर्ग सीमा निन्न अनुसार होंगी वर्ग अंतराल 99 से 109, 109 से 119, 119 से 119, 119 से 119, 119 से 179, 119 से 179, यह हमारा हल होगा आंक्णों का आलेखी निरूपन एक कहावत है कि एक चित्र हजार शब्दों से भी उत्तम होता है प्राय अलग-अलग आंक्णों की तुल्नाओं को आलेख की सहायता से अच्छी तरह से दर्शाय जा सकता है यहां हम निम्न लिखित आलेखी निरूपन करेंगे पहला आयचित्र हिस्टोग्राम दूसरा आवरत्ती बारंबारता बहभुज फ्रिक्वेंसी पॉलिगोंस तीसरा संचाई आवरत्ती वक्र तोरण क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कर्व और उजाईव आयचित्र हिस्टोग्राम आवरत्ती वित्रण के आलेखी मिरूपन की यह सरल एवं उत्तम विधी है इसे बनाते समय वर्ग अंतराल स्वतंत्र चरको एक्सक्ष एवं आवरत्तियों आर्शिच चरको वाई अक्ष पर प्रदर्शित करते हैं इस विधी में प्रत्तेक वर्ग अंतराल के उपर आवरत्तियों के बराबर उचाई का आयत बनाते हैं अतह आयतों की एक श्रंखला सी दिखाई देती है इन आयतों की छेत्रफल उनकी संगत बारम बारताओं की समानुपाती होते हैं उदारण पाच किसी कक्षा के 16 विध्यार्थियों द्वारा परिक्षा में प्राप्त किये गए अंक निम्ना नुसार हैं प्राप्ता अंक विध्यार्थियों की संख्या आवरत्ति 10 से 20 अंक प्राप्त करने वाले विध्यार्थियों की संख्या एक है और 20-30 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 4 है और 30-40 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 3 है 40-50 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 2 है और 50-60 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 6 है इन अंक्रों के लिए एक आयत चित्र खीचिए हल, हम आयत चित्र खीचने के लिए निम्न चरणों का अनुसरण करते हैं चरण एक, एक आलेक कागज ग्राफ पेपर पर दो लाम्बिक रेखाएं खीचिए तथा उन्हें X अक्ष और Y अक्ष निरूपित कीजिए चरण दो, 36 अक्ष के अनुदिश हम वर्ग प्राप्तांक को प्रदर्शित करेंगे यहां हमने एक संटिमीटर में एक वर्ग को दिखाया है चरण तीन, उर्धवादा रक्ष पर बारंबारताओं विद्यार्थियों की संख्या को निरूपित करेंगे इसके लिए उप्युक्त स्केल यहां एक विद्यार्थी बराबर एक संटिमीटर लिया है यह अभीष्ट आयत चित्र है